Hello students, welcome back to another video of class 6 of science subject. Today I am going over a brief tutorial of your fourth chapter in science, grouping of material, यानी पदार्थों का वर्गीकरण। Objects around us are made up of a large variety of materials. हमारे चारों ओर जितने भी प्रकार के मटेरियल यानी पदार्थ हैं वे विभिन्न प्रकार के चीज़ों से बने हैं। Different types of materials have different properties और अलग-अलग पदार्थ में अलग-अलग प्रकार के गुण होते हैं, इसी कारण वे एक दूसरे से अलग होते हैं। Grouping helps in identification of objects and sorting of object. पदार्थों को ग्रुप में बांटना, वर्गीकरण करने से हम उस वस्तु को पहचानते हैं और उन्हें छांटने में आसानी होती है। For example, in kitchen utensils, spices, food grains are stored separately. जैसे आपके किचन में बर्तन, मसाले या अनाज ये सब अलग-अलग रखे होते हैं ताकि उन्हें जरूरत पड़ने पर हम आसानी से ढूंढ सकें। The process of grouping and sorting out objects is called classification. तो वह प्रक्रिया जिसमें वस्तुओं को वर्गीकृत किया जाता है या उन्हें छांट कर एक समान गुण वाले वस्तुओं को एक जगह रखा जाता है, तो इस प्रक्रिया को वर्गीकरण या क्लासिफिकेशन कहते हैं। Material is the matter. What is material? Material is the matter from which a thing is made. कोई भी मटेरियल पदार्थ जो है वह एक प्रकार का मैटर है जिससे वो चीजें बनती हैं। For example wood, wood is a material और इससे बहुत सारे पदार्थ बनते हैं जैसे कुर्सी, टेबल वगैरह। स्टील, स्टील से बहुत चीजें बनती हैं, रबर, क्ले, मिट्टी, ग्रेफाइट आदि। एंड what is matter? अब मैटर क्या है? मैटर यानी पदार्थ और मैटर से बनता है मटेरियल। तो what is matter, अब इस पर डिस्कस करेंगे। Anything that has mass and occupy space is called matter. कोई भी चीज जो स्थान घेरती हो और जिसमें वजन हो उसे मैटर कहते हैं। For example iron, oxygen, water, carbon, etc. Material are classified on the basis of their properties. इस चैप्टर में हम लोग ग्रुपिंग ऑफ मटेरियल्स पढ़ रहे हैं, इसलिए हम मटेरियल्स को उनके प्रॉपर्टीज के आधार पर, बहुत सारे प्रॉपर्टीज के आधार पर उन्हें हम बांटते हैं। These properties are appearance और लस्टर, यानी वे कैसे दिखाई पड़ते हैं, किस प्रकार का उनका बाहरी रूप होता है। एंड हार्डनेस और टेक्सचर, उनमें कठोरता कैसी होती है या उनकी बनावट कैसी होती है। सॉल्युबिलिटी यानी घुलनशीलता, डेंसिटी यानी घनत्व कि वो कितने भारी हैं, एंड ट्रांसपेरेंसी यानी पारदर्शिता के आधार पर, कंबस्टिबिलिटी यानी दहनशीलता, ज्वलनशीलता के आधार पर, स्टेट ऑफ मैटर यानी पदार्थ के रूप के आधार पर, and conduction of heat and conduction of electricity यानी बिजली का चालन किससे होता है या ताप का चालन किनसे होता है, एंड अट्रैक्शन टुवर्ड मैग्नेट और चुंबक के द्वारा कौन-कौन सी चीजें आकर्षित होती हैं। इन सारे प्रॉपर्टीज को हम एक-एक करके बारी-बारी से समझेंगे। And the first is appearance और लस्टर यानी किसी वस्तु की बाहरी चमक या रूप कैसा है। मोस्ट मेटल्स हैव लस्टर, ज्यादातर धातुओं में चमक होती है। For example iron, copper, aluminium, gold etc. जैसे लोहा, लोहे की एक अलग विशेष चमक होती है, कॉपर की लाल जैसी चमक होती है, एल्युमिनियम चांदी की तरह चमकता है और गोल्ड सुनहरा होता है। Graphite and iodine crystals have lustre. Graphite और आयोडीन दोनों नॉन मेटल हैं लेकिन इनमें भी चमक होती है। नो गैस इज लस्ट्रस, कोई भी गैस चमकदार नहीं होती। And the second property is texture और हार्डनेस यानी उस वस्तु की या मटेरियल की बनावट कैसी है। Metal is hard but wool can be soft. धातुएँ ज्यादातर कठोर होती हैं लेकिन ऊन, लकड़ी आदि इनमें कोमलता होती है मेटल की अपेक्षा। Diamond is hardest but graphite is soft smooth. Diamond और ग्रेफाइट दोनों ही कार्बन के ही बने होते हैं लेकिन डायमंड दुनिया का सबसे कड़ा पदार्थ है और ग्रेफाइट जबकि मुलायम होता है। Glass is second hardest substance but talcum is softest. शीशा जो है वो डायमंड के बाद दूसरा कड़ा पदार्थ है और टेलकम पाउडर जिसका जो एक सोप स्टोन से पीस करके बनाया हुआ होता है वो बहुत ही मुलायम होता है। And the third property is solubility यानी घुलनशीलता। Solid like sugar, salt are soluble in water but metals, stones, wood are not soluble. जैसे चीनी, नमक आदि पानी में घुलनशील होते हैं, ये भी सॉलिड हैं, लेकिन मेटल यानी धातुएँ, स्टोन यानी पत्थर और लकड़ी ये भी सॉलिड हैं लेकिन ये सॉल्युबल नहीं होती यानी घुलनशील नहीं होती। Liquids like alcohol, vinegar, lime juice are soluble in water called miscible. वैसे लिक्विड यानी तरल पदार्थ जैसे अल्कोहल, विनेगर, विनेगर, और नींबू का रस आदि पानी में घुलनशील है, इसलिए इन्हें जो पानी में घुल जाते हैं ऐसे पदार्थों को मिशिबल यानी घुलनशील कहते हैं। While petrol, kerosene are not soluble in water is called immiscible. लेकिन तेल, पेट्रोल या केरोसिन, डीजल आदि पानी में घुलनशील नहीं होते, इसलिए इन्हें अघुलनशील कहते हैं। And the fourth property is density. Density यानी घनत्व। What is density? The mass per unit volume of a substance is density. एक इकाई आयतन में किसी भी पदार्थ की जितनी मात्रा होती है या वजन होता है उसे उसका घनत्व कहते हैं। डेंसिटी किसी भी वस्तु के को हम कैसे पता करेंगे डेंसिटी को? तो इसके लिए हम पानी में उस चीज को डाल करके देखते हैं, या तो वो डूब जाए या फिर तैरे। इसके आधार पर हम डेंसिटी को पता करते हैं। Materials which is dense than water will sink in water. और जो पदार्थ पानी से ज़्यादा घना होता है, डेंसर होता है, वह पानी में डूब जाता है। फॉर एग्जाम्पल आयरन नेल, लोहे की कांटी। Material which is less dense than water will float on water. और वे पदार्थ जो पानी से कम घनत्व वाले होते हैं वे पानी पर तैरते हैं। For example wood, wax, paper, जैसे लकड़ी, मोम और कागज। And the next property is transparency. Transparency means पारदर्शिता। Material can be classified on that amount of light pass through it. पदार्थों को इस आधार पर भी वर्गीकृत किया जा सकता है कि उनसे प्रकाश कितनी मात्रा में गुजर सकता है। इसके आधार पर तीन प्रकार के पदार्थ होंगे, जैसे ट्रांसपेरेंट, ट्रांसलूसेंट और ओपेक। ट्रांसपेरेंट यानी पारदर्शी। Material allow to light pass through them. वे पदार्थ जिनसे होकर प्रकाश पूरी तरह पार कर जाता है, ये बिल्कुल साफ और स्वच्छ दिखाई पड़ते हैं। For example clean water, air, glass. एक साफ पानी, हवा और शुद्ध हवा और शीशा, जिससे होकर के लाइट पूरी तरह से पास कर जाती है, अतः ये ट्रांसपेरेंट मटेरियल है। And second is translucent. Materials allow to light pass partially. वे पदार्थ जिनसे प्रकाश आंशिक रूप से पार करता है यानी पूरी तरह से पार नहीं कर पाता, ऐसे पदार्थों को ट्रांसलूसेंट या पारभासी कहते हैं। For example oiled paper, bald glass. Oiled paper यानी तेल लगा हुआ कागज, उसके आर पार अगर कोई प्रकाश हो तो उसे बहुत धुंधली ही प्रकाश की किरण दिखाई पड़ती है। एंड बाल्ड ग्लास मीन्स घिसा हुआ शीशा, घिसे हुए शीशे से भी प्रकाश पूरी तरह से पार नहीं कर पाता। And the third is opaque. Opaque यानी अपारदर्शी। No light can pass through materials. ऐसे पदार्थ जिनसे होकर लाइट बिल्कुल ही नहीं पास कर पाता यानी नहीं गुजर सकता। For example our body, wood, metal etc. जैसे हमारे शरीर से होकर, लकड़ी से होकर, धातुओं से होकर प्रकाश या किसी दीवार के इस पार से उस पार प्रकाश पार नहीं कर पाता, अतः ये ओपेक यानी अपारदर्शी वस्तुएँ होंगी। And the next property is combustibility यानी दहनशीलता। Some materials catch fire when heated are combustible substance. कुछ पदार्थ जिन्हें गर्म करने पर आग पकड़ लेते हैं, वैसे पदार्थ को दहनशील पदार्थ कहते हैं। For example wood, paper, cotton जैसे लकड़ी, कागज, रुई आदि ये पदार्थ हैं जिन्हें गर्म करने पर ये जल जाते हैं। Some materials does not catch fire on heating are non combustible substance. और कुछ पदार्थ ऐसे होते हैं जिन्हें गर्म करने पर वे आग नहीं पकड़ पाते। For example glass, water, stone, sand etc जैसे शीशा, पानी, पत्थर, बालू आदि। इन्हें जलाने पर ये आग नहीं पकड़ते। Some substance catch fire quickly on inflammable substance. कुछ पदार्थ थोड़ा भी गर्म करने पर बहुत तेजी से आग पकड़ लेते हैं। इन्हें ज्वलनशील पदार्थ कहते हैं। इसलिए इन पदार्थों को सुरक्षित रखना चाहिए ताकि ये गर्म ना हो सके, नहीं तो इन्हें जल्दी आग पकड़ सकते हैं ये। For example petrol, spirit, LPG, alcohol आदि। जैसे पेट्रोल या एलपीजी गैस गर्म होने पर, आसपास का वातावरण गर्म होने पर ये बहुत तेजी से फायर को कैच कर लेते हैं या उससे जल जाते हैं। And the next is state of matter यानी पदार्थ की अवस्था। You know that matter has three states. Matter is found in three states यानी पदार्थ, कोई भी पदार्थ धरती पर तीन अवस्थाओं में मिलता है, solid, liquid and gas. Solid यानी ठोस, have definite shape and size. वे पदार्थ जिनकी साइज और आकार दोनों निश्चित हों। For example coal, metal, stone, wood etc. And the liquid यानी द्रव या तरल don't have definite shape, they take shape of container. इनका आकार निश्चित नहीं होता, इनका वॉल्यूम तो निश्चित होता है लेकिन आकार निश्चित नहीं होता और ये जिस बर्तन में भी रखे जाते हैं उसी बर्तन या पात्र का आकार ग्रहण कर लेते हैं। For example milk, honey, water, petrol etc. दूध, घी, शहद, पानी और पेट्रोल ये जिन बर्तनों में रखे जाते हैं या पात्रों में रखे जाते हैं ये उसी का आकार ग्रहण कर लेते हैं। And the third is gas, don't do not definite shape and fill in the entire space of vessel. इनका आकार बिल्कुल निश्चित नहीं होगा, होता है और साथ ही ये जिस भी बर्तन में रखे जाते हैं उसके पूरे स्थान को घेर लेते हैं। For example oxygen, nitrogen, hydrogen, carbon dioxide आदि। And the next property is conduction of heat यानी उष्मा का चालन, हीट यानी उष्मा। Passing of heat energy in material is conduction of heat. जब उष्मा ऊर्जा किसी पदार्थ से होकर कंडक्शन होता है उसका, यानी उसमें चालन होता है, एक एटम से दूसरे एटम को पास होता है, तो इसे कंडक्शन ऑफ हीट कहते हैं। On this property material are of two types. इस गुण के आधार पर कोई भी पदार्थ दो प्रकार के होते हैं, जैसे good conductor and bad conductor. Material which allow the heat energy to flow through them. वे पदार्थ जिनसे होकर हीट एनर्जी पास कर सकती है उसे गुड कंडक्टर कहते हैं। For example metals like copper, iron, steel. जितने भी मेटल होते हैं प्राय वो सभी हीट के गुड कंडक्टर होते हैं। एंड द बैड कंडक्टर यानी कुचालक, material which do not allow the heat energy to flow through them. वे पदार्थ जिनसे होकर उष्मा की ऊर्जा पास नहीं कर सकती। For example wood, rubber, gases and liquid. लकड़ी, रबर आदि में उष्मा का प्रवाह नहीं हो पाता। And the next is conduction of electricity यानी विद्युत का चालन, यानी बिजली, इलेक्ट्रिसिटी यानी बिजली। Materials which allow the electricity to pass through them are good conductor of electricity. वैसे ही जैसे हीट का कंडक्शन होता है वैसे ही करंट का भी कंडक्शन यानी इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन होता है। जिन पदार्थों से वे इलेक्ट्रिसिटी के गुड कंडक्टर कहलाते हैं। For example metals, tap water etc, यानी कि धातुएं और नल का पानी, उसमें बहुत सारे मिनरल्स मिले होते हैं, इसलिए टैप वाटर यानी नल का पानी गुड कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी का। And the second material which do not allow the electricity to pass through them are insulator. और वे पदार्थ जिनसे होकर की बिजली नहीं पास कर सकती, यानी जिनसे होकर बिजली विद्युत का प्रवाह नहीं हो सकता, वे इंसुलेटर या कुचालक कहलाते हैं। For example plastic, rubber, wood, glass. इसी कारण जो इलेक्ट्रिसिटी के मिस्त्री होते हैं वे अपने हाथों में रबड़ का दस्ताना पहनते हैं ताकि उनमें किसी भी तरह का इलेक्ट्रिसिटी का फ्लो न हो सके। And the next is attraction toward magnet, यानी चुंबक, चुंबकत्व के कारण आकर्षण। Material like iron, cobalt, nickel are attracted toward magnet are magnetic material. वे पदार्थ जो लोहे, कोबाल्ट या निकल जो होते हैं ये मैग्नेट की ओर आकर्षित होते हैं। दूर से ही मैग्नेट इन्हें अपनी ओर आकर्षित करके खींच सकता है, इसलिए ये पदार्थ मैग्नेटिक पदार्थ कहलाते हैं। Most of materials are not attracted toward magnets are non magnetic. लेकिन ज़्यादातर जो पदार्थ हैं वो मैग्नेट यानी चुंबक से अब की ओर आकर्षित नहीं होते, उन्हें नॉन मैग्नेटिक मटेरियल कहा जाता है। फॉर एग्जाम्पल वुड लकड़ी, plastic, wool, glass etc. And your chapter is finished. That's all. Thank you.